कन्या राशि, आज हम बात करेंगे 25/11 इनका क्या महत्व और इनका प्रभाव हमारे जीवन पे क्या पड़ते हैं। तो 25/11 यानी 5 और 2 7 को आप ऐड करेंगे तो वो ग्रह का जो होता है वो होता है केतु का, और 11 होता है चंद्रमा का। जहाँ की चंद्रमा और केतु दोनों मिलकर के हमारे शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से तकलीफ देते हैं जब वो निगेटिव अपना प्रभाव देते हैं। तो जब ये दोनों पॉजिटिव प्रभाव देते हैं तो हमारे अंदर सहानुभूति शक्ति सा एक उभर के आता है और हमारा दिमाग भी उस समय अच्छे से काम कर रहा होता है और उस तरह से हम अपने जीवन में आगे बढ़ने के प्रयास करते हैं तो हम जो है आगे बढ़ते हैं और हम सक्सेस भी हो जाते हैं। लेकिन जब ये दो ग्रह जो है अपना निगेटिव प्रभाव करते हैं, जब ये दोनों कमजोर हो जाते हैं हमारे जीवन में, तो हमें अनेकों समस्या का सामना करना पड़ता है। जहाँ तक कि हमारे शारीरिक कष्ट जो होता है उससे हम कितना भी मेहनत करें फिर भी हमें उसका फल नहीं मिल पाता। और उस दूसरी तरफ जब चंद्रमा अपना जब निगेटिव अपना प्रभाव देते हैं तो वो उस समय हमारा बुद्धि सही से काम नहीं कर रहा होता। उस समय हमारे शारीरिक कष्ट तो मिलता ही है, साथ ही हमारा मानसिक कष्ट भी हमें मिलता है और हम दोनों से के प्रभाव से हम एक टूट सा जाते हैं और अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते। हालांकि चंद्रमा बुद्धि का कारक होता है और के, वैसे कहें तो केतु जो है वो केतु एक उनका अंक 7 है और 7 अंक जो है बहुत ही भाग्यशाली अंक होता है और ये अंक हमारे जीवन में हमारे भविष्य को चमकाने वाला कार्य करता है, जिससे हमें चारों ओर से मान सम्मान, धन दौलत, हर चीज में मान प्रतिष्ठा, हर चीज हमें ये प्रदान करते हैं। लेकिन ये दोनों जब आपस में दोनों की मित्रता अच्छी हो जाती है तो हमें जिंदगी में वो चीज मिलता है जो चीज के बारे में हम कभी कल्पना नहीं किए होते। ये दोनों चीज, दोनों ग्रह मिलकर के हमारे जीवन में अनेकों प्रकार की खुशियां प्रदान करते हैं। लेकिन यही दो ग्रह जब अलग हो जाते हैं, जब दोनों ग्रह हमसे नाराज हो जाते हैं छोटी मोटी गलतियों की वजह से, तो हमें जिंदगी में शारीरिक और मानसिक अनेकों तरह की समस्या झेलना पड़ता है दोनों ग्रह के कमजोर होने से।